नमो नमः बच्चों, मैं हेमा धूत एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे Sanskrit के इस क्लास में। बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं आठवीं कक्षा का Sanskrit विषय से आठवां पाठ और हमारे पाठ का नाम है Sansarsagrasya Naykaah। Sansarsagrasya Naykaah अर्थात संसार सागर के नायक। इस चैप्टर को हमने पिछले सेशन में आधा एक्सप्लेन ऑलरेडी कर लिया था और यहाँ पर हम बाकी का आधा करेंगे, प्लस शब्दार्थ हम इसके साथ करेंगे। यह जो हमारा चैप्टर है बच्चों, मैंने बताया था अनुपम मिश्र द्वारा लिखा गया एक कृति है, उसमें से यह, उस अध्याय में से यह लिया गया है। और यह जो है पुराने जमाने में जो तालाब का निर्माण करते थे, पुराने जमाने में जो तालाब का निर्माण करते थे, तालाब, कुआं, बावड़ी, जो गहराई तक खुदाई करते थे, जो शिल्पकार थे, ऐसे लोगों की तुलना में आज के जो नई तकनीक से काम करने वाले लोग हैं वे कहीं पर भी नहीं आते। जो उन, उनकी जो क-, काम है, पुराने जमाने के लोगों की जो काम है, उनकी गिनती, अ, उनके, उनको कोई माप नहीं पाता है। नई तकनीक इस्तेमाल करके भी, अ, उनको माप नहीं पाता है आज भी। और ना ही आज के लोगों को बिल्कुल भी पड़ी है कि वे कौन थे, ये जानना भी नहीं चाहते कि वे कौन थे, वो अज्ञात लोग कौन थे जिन्होंने इतने सारे सहस्त्र, सैकड़ों, हजारों तालाबों का निर्माण किया है। तो, अ, उनके वे जो नाम है जो पहले प्रसिद्ध हुआ करते थे, आज वे अज्ञात है, आज उनको कोई नहीं जानता, ना उनको कोई जानने की कोशिश करता है। तो ऐसे नायकों के लिए हमने यह उनको श्रद्धांजलि देने के लिए समझो या, अ, उनको सम्मान देने के लिए समझो, यह पाठ इसमें अनुपम मिश्र ने, अ, संकलित किया है। हम इस चैप्टर में आगे बढ़ेंगे। पिछले सेशन में हमने इतना देखा था कि, अ, नई तकनीक जो इस्तेमाल करते हैं उन लोगों ने जो सैकड़ों हजारों तालाब का निर्माण हुए हुए, अ, वस्तुतः चीजों को सबको नई के बराबर गिनती में लेकर आ गए हैं। आज हम इसके आगे के, अ, सेशन करने वाले हैं। तो ये जो लोग थे जो निर्माण करते थे पुराने जमाने में, जो तालाब, अ, या बावड़ी, कुआं, ये सब जो निर्माण करते थे, उनको हम क्या कहते हैं? गजधरः इति सुंदरः शब्दः तडाग निर्मातृणाम सादरम स्मरणार्थम। अर्थात जो ये तड़ाग निर्माण जिन्होंने किया है ना, इतने सारे तड़ाग निर्माण जो किए हैं, उन लोगों को हम सादर मतलब रिस्पेक्ट देते हुए उनको गजधर नाम से हम आज भी याद करते हैं। पहले के जमाने में ऐसे लोगों को गजधर नाम दिया गया था।
गजधर। तो यह गजधर जो है, यह नाम जो है आज भी राजस्थानस्य केषुचिद भागेषु शब्दोस्यम अद्यापि प्रचलति। आज भी यह नाम राजस्थान के कुछ भागों में प्रचलित है। गजधर नाम यह आज भी राजस्थान के कुछ भागों में प्रचल, प्रचलित है। कौन है ये गजधर? कह गजधर। कौन है ये गजधर? प्रश्न पूछा गया है कि हम उन्हीं के बारे में जान, जानने जा रहे हैं। यह गज परिमाणम धारयति सह गजधरः, यानी ये गज परिमाण, परिमाण अर्थात स्केल जो हम कहते हैं, गज जो तीन हाथ या तीन फीट ऊंची जो एक लकड़ी होती है, जो हाथी के माप के, हाथी के हाइट की होती है, गज, इसीलिए गज कहा गया है। परिमाणम धारयति, तो जो ऐसे परिमाण को, ऐसे स्केल को धारण करता है, यानी अपने साथ लेकर चलता है, उसे हम गजधर कहते हैं। गज परिमाणम एव मापन कार्ये उपयुज्यते, यानी ये जो गज परिमाण है, यानी ये जो फुट्टी है या डंडा है, इस डंडे से वे मापन कार्य करते थे, वे मापने का काम करते थे। जैसे आज की तारीख में हम स्केल यूज करते हैं, फुट रूलर यूज करते हैं, इंच टेप यूज करते हैं, तो वे लोग वो जो लकड़ी होती थी गजधर, मतलब गज परिमाण की, जो हाथी के हाइट की, तो वो वो लोग यूज करते थे मापन कार्य के लिए। समाजे त्रिहस्त परिमाणात्मिकी लौह यष्टि हस्ते गृहीत्वा चलंत गजधराः इदानी शिल्प रूपेण नैव समृद्धता सन्ति। यानी कि समाज में त्रिहस्त, त्रि अर्थात तीन, हस्त अर्थात हाथ, परिमाणात्मक लौहिष्टि यानी तीन हाथ के नाप वाली लोहे की छड़ी, तीन हाथ वाले नाप की लोहे की छड़ी जो हाथ में लेकर, हस्ते गृहीत्वा हाथ में लेकर चलंतः चलते थे, गजधराह इदानी, ऐसे ही लोगों को हम गजधर कहते थे और जो शिल्पकार के रूप में भी जाने जाते थे। लेकिन आज जो है शिल्प रूपेण नैव समृद्धता संति, आज वो है उनको शिल्पकार के रूप में गिना नहीं जाता है ऐसे लोगों को। लेकिन पहले उन्हीं लोगों को, वे गजधर तो थे, तालाब के निर्माण तो करते ही थे, लेकिन उनको हम शिल्प रूप शिल्पी भी कहते थे, शिल्पी भी वे थे, क्योंकि वे तालाब का तो निर्माण करते ही थे, साथ साथ में और क्या क्या निर्माण करते थे देखिए। गजधरः यह समाजस्य गांभीर्य मापयेत इयस्मिन रूपे परिचितः। उस वक्त गजधर जो है समाज के गंभीर, समाज की गंभीरता को मापने का कार्य भी करते थे। यानी समाज कितना गहरा है, समाज कितना बड़ा है, कितना गहरा है, यह मापने का काम भी गजधर लोग करते थे। उस नाम से वे परिचित थे।
गजधराः वास्तुकाराः आसन, उस वक्त गजधर जो थे वास्तुकाराः अर्थात भवन निर्माण का कार्य में भी अग्रसर रहते थे, यानी वे भवन निर्माण का कार्य भी करते थे। कामं ग्रामीण समाजो भवतु नगर समाजो वा तस्य नवनिर्माणस्य सुरक्षा प्रबंधस्य च दायित्व गजधराः निभालयन्ति स्म। ग्रामीण समाजो यानी उस वक्त कामम ग्रामीण समाजो भवतु, चाहे गांव का निर्माण करना हो, नगर समाजो वा या नगर समा या नगर का निर्माण करना हो, गांव ग्रामीण समाज निर्माण करना हो या शहर जैसा नगर, नगर अर्थात थोड़ा बड़ा, गांव छोटा होता है नगर बड़ा होता है, थोड़ा शहर जैसा हम कह सकते हैं, या नगर में समाज का निर्माण करता हो, तस्य नवनिर्माणस्य तो वही वे निर्माण करते थे। और साथ ही साथ सुरक्षा प्रबंधनस्य च दायित्व, सुरक्षा प्रबंध का दायित्व भी उनका ही था। यानी भवन तो निर्माण करते ही है, गांव में समाज निर्माण करते हैं, नगर में शहर में समाज निर्माण करते हैं, साथ ही साथ उनकी सुरक्षा का प्रबंध भी वे देखते हैं। नगर नियोजनात् लघु निर्माण पर्यंत सर्वाणि कार्याणि एतेष्वेव आधुनिक आधृतानि आसन, यानी नगर नियोजन करते वक्त छोटे से छोटे कार्य में भी वे पूरी तरह से आ, उन उन पर ही निर्भर था। छोटे से छोटा कार्य, नगर निर्माण तो कितना बड़ा कार्य होता है, उसके अंदर छोटे से छोटा कार्य भी उन पर ही आश्रित था, उन पर ही निर्भर था। ते योजनां प्रस्तुवन्ति स्म, यानी वे पूरी योजना बनाते थे। भावी व्ययम आकलयन्ति स्म, उस योजना बनाने में, उस योजना बनाने पर कितना खर्चा होगा इसका अनुमान भी वे लगाते थे। उपकरण भारान संगृहन्ति स्म, जो भी उपकरण लगने वाले हैं, जो भी सामान उसमें लगने वाले हैं बनाने में, वे भी वही आ, आ, काम करते थे कि इकट्ठा करना, उसको इकट्ठा करना, यानी पूरा प्लानिंग करना, प्लानिंग में कितना खर्चा है, बजट तय करना, और उसके बाद सारे सामान सामग्री लाना जो भी चाहिए, वे सारा का सारा काम ये देखते थे। यानी गांव वालों को रत्ती भर भी चिंता नहीं थी कि उन्हें ये करना है वो करना है, ये गजधर ये सारे काम कर लेते थे। लेकिन बदले में प्रतिदाने, बदले में ते न तद याचन्ते स्म, वे कुछ भी नहीं मांगते थे, कुछ भी बदले में वे मांगते नहीं थे। यद दाशुम तेषा स्वामिनः असमर्थाः, और ऐसा तो बिल्कुल नहीं मांगते थे जो देने में उनके स्वामी असमर्थ हो, यानी जो उनके मालिक है जिनके कहने पर वे ये काम कर रहे हैं, वे देने में असमर्थ है, ऐसा कुछ भी वे डिमांड नहीं रखते थे। नहीं तो आज के तारीख में देखो कितने कितने लाखों में घर मिलते हैं यहाँ पे, आ, शहरों में तो लाखों करोड़ों में घर मिलते हैं, हम तो उतना दे भी नहीं पाते हैं, लाखों करोड़ों में तो कहाँ सोचे हम। भवेशु कार्य समाप्तो वेतनानि अतिरिक्त।
गजधरेभ्यः सम्मान अपि प्रदीयते स्म। उल्टे वे अपना वेतन तभी लेते थे जब उनका पूरा कार्य समाप्त हो जाता था और अपने छोटे से वेतन के साथ साथ में उनको सम्मान भी दिया जाता था। उस वक्त आज के तारीख में कोई सम्मान पात्र नहीं दिया जाता है, हम पैसे दे देते हैं और हम हमारी वस्तु, चीजें, घर जो भी निर्माण है हम वह लेते हैं। तो नमः एतादृशेभ्यः शिल्पेभ्यः, तो ऐसे शिल्पों शिल्पकारों को नम, नमो है, नमो नमः है ना, नमस्कार करते हैं हम। आ, तो इसके साथ ही हमारा आज का ये चैप्टर एक्सप्लेनेशन खत्म हुआ है। अब हम इसके साथ शब्दार्थ करने जा रहे हैं पूरे चैप्टर का। ये गजधर आप देख सकते हैं, यहाँ पे कुर्ता है, कोटी है, धोती टाइप पहन रखा है और एक स्टिक उनके हाथ में है। ये गजधर माप जिसे हम कहते हैं, ये नॉर्मली कंधे पर या ऐसे हाथ में लेकर वे चलते हैं। शब्दार्था में सहसैव, that is सहसा प्लस एव, यह एक संधि है। अस्मात्, अस्मात् अर्थात अचानक जो हम कहते हैं। प्रकटीभूताः प्रकट हुए, दिखाई दिए। नेपथ्ये पर्दे के पीछे। तड़ागाह तालाब। निर्मापयितृणाम यानी बनवाने वालों की, बनवाने वालों की। निर्मातृणाम बनाने वालों की। एककम इकाई, दशकम दहाई। शतकम सैकड़ा, सैकड़ा आता सैकड़ों जो हम बोल सकते हैं। सहस्त्रकम हजार, सहस्त्रकम हजार। जिज्ञासा जानने की इच्छा, जिज्ञासा जानने की इच्छा। उद्भुता उत्पन्न हुई, जागृत हुई। उद्भुता उत्पन्न हुई, जागृत हुई। अस्मात् पूर्वम इससे पहले, अस्मात् पूर्वम इससे पहले। मापयितुम मापने या नापने के लिए, मापयितुम मापने या नापने के लिए। प्रयतितम प्रयत्न किया, प्रयतितम प्रयत्न किया। बहुप्रतिथा बहुत प्रसिद्ध, बहुप्रथिता बहुप्रथि प्रथिताः बहुत प्रसिद्ध। अशेषे संपूर्ण, अशेषे संपूर्ण, संपूर्ण देश, अशेषे देशे जो बोलते हैं संपूर्ण देश में। निर्मीयन्ते स्म बनाए जाते थे, निर्मीयन्ते स्म बनाए जाते थे।
निर्मातारः बनाने वाले, निर्मातारः बनाने वाले, गजधरः, गजधरः अर्थात गज, गज अर्थात क्या है? लंबाई, चौड़ाई, गहराई, मोटाई मापने की लोहे की छड़ी। अब इसमें हम लंबाई भी मापते हैं, चौड़ाई भी मापते हैं, गहराई भी मापते हैं, मोटाई कितना मोटा है ये हम मापने की लोहे की छड़ी। तो गज धा, को धारण करने वाले व्यक्ति, तो गज को हम वो बोलते हैं, मतलब ऐसी चीजें जो मापते हैं, इन चीजों को धारण करने वाले व्यक्ति को हम गजधर कहते हैं। तड़ाग निर्मातृणाम यानी तालाब बनाने वालों के, तड़ाग निर्मातृणाम तालाब बनाने वालों के। त्रिहस्त परिमाणात्मिक किम यानी तीन हाथ के माप नाप की, तीन हाथ के नाप की, त्रिहस्त परिमाणात्मिक किम। लौह यष्टिम लोहे की छड़, लौह यष्टिम, लौह अर्थात लोहा, यष्टिम अर्थात छड़ी। समादृता, समादृताः आदर को प्राप्त। गांभीर्यम गहराई। वास्तुकाराः भवन का, भवन आदि का निर्माण करने वाले। वास्तुकाराः भवन आदि का निर्माण, भवन आदि का निर्माण करने वाले। वास्तुकाराः मतलब जो आर्किटेक्चर हम आज की तारीख में कहते हैं, इंजीनियर्स, आर्किटेक्चर्स जो कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं। कामम चाहे भले ही, निभालयन्ति स्म निभाते थे, आधृतानि आधारित, आकलयन्ति स्म अनुमान करते थे, आकलयन्ति स्म अर्थात अनुमान करते थे। उपकरण संभाराना सा, साधन सामग्री को, उपकरण संभाराना साधन सामग्री को, संग्रहणन्ति स्म संग्रह करते थे, प्रतिदाने बदले में, याचन्ते स्म मांगते थे, अतिरिच्य अतिरिक्त। Okay, so what did we learn today? बच्चों आज हमने क्या सीखा? आज हमने चैप्टर कंप्लीट किया, एक्सप्लेनेशन कंप्लीट किया और उसके बाद में उसके शब्दार्थ किए। आज हमने जो चैप्टर कंप्लीट किया है Sansarsagrasya Naykaah, अर्थात इस संसार में जितने भी तालाब कुएँ बनाए हुए हैं पहले के जमाने के, वे कौन थे, जिस किसने बनाए हैं वो, उनकी तुलना आज के मुकाबले में कोई नहीं कर सकता है। और उन लोगों को हम गजधर कहते थे। गजधर अर्थात जो तीन हाथ के माप वाले गज को, लोहे की छड़ी को लेकर घूमते थे। वे भवन निर्माण के कार्य में छोटे से छोटा कार्य भी करते थे, चाहे वह गाँव का निर्माण करना हो या नगर का निर्माण करना हो, वह हमेशा आगे रहते थे और उनसे संबंधित सभी कार्य वे ही करते थे, चाहे उसकी प्लानिंग करनी हो, चाहे उसका खर्चा तय करना हो या चाहे उसमें सामान कार्य जो भी लगना हो।
तो ये सब वो करते थे और ऐसे लोगों को हम नमो, नमन करते हैं। तो आज का हमारा ये सेशन हम यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे अगले सेशन में इसके क्वेश्चन आंसर्स एक्सरसाइजेस को लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद, शुभ दिन।